डार्क मैटर एक ऐसा पदार्थ है जो पूरे ब्रह्मांड में भरा हुआ है, पर अजीब बात यह है कि आज तक इसको किसी ने नहीं देखा है। जी हाँ, ये बिल्कुल सच है। हमारा लगभग 80 परसेंट ब्रह्मांड ऐसे पदार्थ से बना है जिसको किसी ने नहीं देखा है। डार्क मैटर पूरी तरह से इनविजिबल है, जिससे कोई लाइट और एनर्जी नहीं निकलती और डार्क मैटर को हम किसी भी सेंसर और डिटेक्टर से डिटेक्ट नहीं कर सकते। साल 2018 के मार्च मंथ में वैज्ञानिकों ने एक ऐसे galaxy को डिस्कवर किया है जो डार्क मैटर लेस है, मतलब इसमें कोई डार्क मैटर नहीं है। हमारे सोलर सिस्टम में ऐसे बहुत सारे मून्स हैं जो अपने आप में अजीबोगरीब हैं, जैसे प्लेनेट जुपिटर का रॉकी मून लो अभी तक का ब्रह्मांड में सबसे ज्यादा ज्वालामुखी सक्रिय जगह है। इस मून पर सैकड़ों की संख्या में लावा उगलने वाले ज्वालामुखी हैं जो कई किलोमीटर ऊपर तक लावा के फाउंटेन्स बनाते हैं और यह जुपिटर का फिफ्थ मून है। वैसे ही नेपच्यून का मून ट्राइटन भी अपने आप में बहुत ही स्पेशल है। यह सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा मून है जो अपोजिट डायरेक्शन में ऑर्बिट करता है और इसकी खास बात यह है कि ट्राइटन पर नाइट्रोजन आइस के फॉर्म में है। जब सन की हीट नाइट्रोजन आइस की थिन लेयर पर पड़ती है तब हीट से नाइट्रोजन वेपराइज हो जाती है जो फुहारे को बनाती है। ये फुहारे लगभग छब्बीस हजार फीट ऊंचे होते हैं। अब मैं आपको सोलर सिस्टम के एक ऐसे प्लेनेट के बारे में बताने जा रही हूँ जिस पर एक दिन सिर्फ चार घंटे का ही होता है और इसकी वजह इस प्लेनेट की स्पिनिंग स्पीड बहुत फास्ट होना है। इस प्लेनेट का नाम ह्यूमिया है जो कि एक ड्वार्फ प्लेनेट है, मतलब कि बोना ग्रह। यह सन को क्यूपिलर बेल्ट में ऑर्बिट करता है। ऐसे बहुत से रीजंस हैं जो ह्यूमिया प्लेनेट को अपने आप में बहुत ही स्ट्रेंज बनाते हैं। इसका शेप इलोंगेटेड है और इसके टू मून्स भी हैं। वैज्ञानिकों ने 2017 में एक और अजीब चीज नोटिस की है। इसके चारों तरफ सैटर्न प्लेनेट की तरह एक थिन रिंग है जो इस ड्वार्फ प्लेनेट को ऑर्बिट कर रही है। Mysterious radio signals coming from outer space. आपको जानकर हैरानी होगी कि space रिसर्चर्स को साल 2007 में space से आते हुए कुछ radio signals मिल रहे हैं। ये radio signals ultra bright, ultra strong हैं जो कि सिर्फ कुछ मिली सेकंड्स की हैं, इसलिए इनको फास्ट रेडियो बर्स्ट भी कहते हैं, जिसको शॉर्ट में हम एफ आर बी भी बोल सकते हैं। एस्ट्रोनॉमर्स के अकॉर्डिंग ये signals billions of light year दूर किसी galaxy से आ रहे हैं, पर अभी भी इन radio signals की एग्जैक्ट लोकेशन और रीजन का पता नहीं चल सका है। space से आती इन radio signals का पैटर्न हार्ट बीट्स के पैटर्न के जैसा ही है।
ब्रह्मांड में पानी के सबसे बड़े स्रोत के बारे में पूछा जाए तो हमारा दिमाग तुरंत ही समुद्रों के बारे में सोचेगा, लेकिन हम आपको इससे भी बहुत बड़े पानी के स्रोत के बारे में बताने जा रहे हैं। जी हाँ, ये पानी का स्रोत विश्व का ही नहीं बल्कि ब्रह्मांड का सबसे बड़ा पानी का स्रोत है, जो रिसर्चर्स को धरती से 12 मिलियन लाइट ईयर दूर एक ब्लैक होल के चारों ओर चक्कर लगाते हुए मिला है। इस पानी के स्रोत का साइज लगभग 140 ट्रिलियन टाइम बड़ा है हमारे पृथ्वी पर मौजूद महासागरों से। और ये पानी का स्रोत अभी तक का ब्रह्मांड में मौजूद सबसे बड़ा और धरती के सबसे दूर स्थित पानी का स्रोत है। और दुर्भाग्यवश ये पानी का स्रोत एक क्वासार में स्थित है। क्वासार एक आकाशीय पिंड है जो कि ब्रह्मांड में बहुत ही दूर स्थित है और क्वासार बहुत ज्यादा अमाउंट में एनर्जी भी रिलीज करते हैं। ये अपनी एनर्जी इसमें जाने वाले मैटर से लेता है और ये हजार गुना ज्यादा चमकदार हो सकता है किसी भी ऐसी galaxy से जिसमें बिलियंस ऑफ स्टार्स हों।